Hello friends, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi creations. तो आज की वीडियो में हम आपको हमारी Kartik Vatika दिखाने वाले हैं जो हमने बनाई है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये हमारा नीम का पेड़ है जिसके नीचे हमने हमारे सारे पेड़ रखे हैं। ये यहाँ एक जो नीम का पेड़ है उसके पास बाउंड्री बनी हुई है, तो हम उसी पे हमने उसी पे हमारे चारों पौधे रखे हैं। तो यहाँ पे तो हमने Pathwari mata उगाई है इस गमले में। इधर वाले गमले में हमने तुलसी रखी है जिसमें हमारी Pathwari mata बैठी हैं और तुलसी भी लगी हुई है। हमने पूजा कर ली कर ली है सुबह सुबह ही। तुलसी के पीछे यहाँ पे केले का पेड़ रखा है क्योंकि कार्तिक में केले के पेड़ की पूजा भी ज़रूर करनी चाहिए। और केले के पेड़ के बगल में ही यहाँ ऊपर आंवले का पेड़ है। तो ये देखिए चारों पेड़ की हमने एक साथ पूजा कर ली है। इसी के साथ साथ कई लोग तो पीपल का पेड़ भी लगाते हैं, बट हम घर में पीपल का पेड़ नहीं लगाते हैं तो हमने वो नहीं लगाया है। ये देखिए हमने Pathwari mata को फल चढ़ा दिए हैं, दीप दिखा दिया है, रंगोली बना ली है चारों तरफ। और हमारी Pathwari mata बहुत ही प्यारी और बहुत ही सुंदर लग रही हैं। और पूरे कार्तिक मास अब हम ऐसे ही इनकी रोज़ पूजा करेंगे और ये ऐसे ही हमारे साथ रहेंगी। Pathwari mata की सारी पूजा एकदम अच्छे से हमने हमारे चैनल पे दिखाई है, सिखाई भी है, उनको कैसे उनकी कैसे पूजा करनी है, उनकी कैसे कथा पढ़नी है और कैसे आपको पथवारी लगानी है। तो आप वो वीडियो ज़रूर देखें। Thank you. Please like, share and subscribe.
हमारी एक सब्सक्राइबर आशा गोयल जी ने भी हमें अपनी पथवारी की फ़ोटो भेजी थी और उनकी Pathwari mata भी बहुत सुंदर लग रही हैं। Thank you.